आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं DIMITRI character के बारे में और इसकी सारी डिटेल आपको मैं यहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा और साथ में ये भी करके दिखाऊंगा आपको कि इसका यूज कैसे करना है, आपको इसकी स्किल कैसे काम करती है यहाँ पे।
É hora do show.
तो सारी डिटेल मैं इस कैरेक्टर के बारे में आपको यहाँ पर बता दूंगा और आपको एक एक चीज़ समझ में आ जाएगी, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको करके भी स्किल टेस्ट इसकी दिखा दूंगा, तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। केवल आपको क्या करना है कि ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखनी है और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार भाई वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पर पहली बार आए हो तो यार भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर देना है। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं और इसकी सारी डिटेल हम आपको प्रोवाइड कराते हैं। तो जो ये DIMITRI character है, इसकी जो स्किल का नाम है, इसकी स्किल का नाम है हीलिंग हार्ट बीट और इसकी जो स्किल है वो है एक्टिव स्किल। तो इसकी स्किल जो है वो काम कैसे करती है वो यहाँ पर जान लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है create a 3.5 metre diameter healing zone inside user and allies, recover 3 HP per second when downed, user and allies can self recover to get up, last for 10 second, cool down 85 second. ये है लेवल 1 की यहाँ पर इसकी स्किल। अब इसकी स्किल को हम यूज कैसे करेंगे, ये पूरी तरीके से काम कैसे करती है वो मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा और समझाऊंगा। तो सबसे पहले हम आपको यहाँ पर बता देते हैं कि जो ये कैरेक्टर है ये अपने आप को खुद यहाँ पर रिवाइव कर सकता है, सेल्फ रिवाइव कर सकता है। अब वो सेल्फ रिवाइव कैसे करता है ये कैरेक्टर, वो मैं आपको यहाँ पर कुछ दिखाना चाहता हूँ, जिससे आप लोगों को पूरी बात यहाँ पर समझ में आ जाएगी कि आखिर ये कैरेक्टर सेल्फ रिवाइव कैसे करता है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख ही सकते हो कि ये है हमारा DIMITRI character और ये यहाँ पर गिर चुका है। अब यहाँ पर सेल्फ रिवाइव का एक ऑप्शन बन के आ रहा है। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, केवल सेल्फ रिवाइव के ऊपर कर देना है क्लिक और जैसे ही आप सेल्फ रिवाइव के ऊपर क्लिक कर दोगे आप ऑटोमेटिक यहाँ पर रिवाइव हो जाओगे अगर आप इस कैरेक्टर को लेकर खेल रहे हो तो। अब इसके आगे की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर इसके आगे की बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर निकल के आती हैं कि इसकी स्किल जो है वो कितने तक काम करेगी। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए, ये जब लेवल 1 पे रहेगा तो ये 85 यहाँ पर लगाएगा सेकेंड कूल डाउन होने के लिए, लेकिन ये जैसे ही लेवल 2 पे पहुंच जाएगा तो इसके 5 सेकंड यहाँ पर घट जाएंगे और इसका जो टाइमिंग हो जाएगा कूल डाउन का वो हो जाएगा 80 सेकंड और उसके बाद यहाँ पर 75 सेकंड हो जाएगा लेवल 3 पे। और लेवल 4 पे जैसे ही ये जाएगा कैरेक्टर तो यहाँ पर इसका जो कूल डाउन होने का टाइमिंग है वो और 5 सेकंड घट जाएगी और इसकी टाइमिंग हो जाएगी 70 सेकंड। और जैसे लेवल 5 पे जाएगा तो ये 65 सेकंड में कूल डाउन हो जाएगा और लेवल 6 पे ये 60 सेकंड में, मतलब कि एक मिनट में ये कूल डाउन हो जाएगा। अगर आप इसकी एक्टिव स्किल का यूज एक बार कर लेते हो तो दोबारा आपको इसकी एक्टिव स्किल का यूज करने के लिए आपको केवल यहाँ पर अगर आप मैक्स कर लेते हो तो केवल आपको एक मिनट रुकना पड़ेगा। उस बीच में अगर कोई बंदा आपको मार देता है तो आप यहाँ पर डाउन हो जाते हो, तो आप तुरंत ऑटो रिवाइव यहाँ पर खुद से हो सकते हो, जिससे सामने वाले बंदे को यहाँ पर आप खड़े होकर दोबारा से मार सकते हो। और एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो आपके टीममेट्स हैं अगर आपके आसपास 3.5 मीटर के अंदर में हैं तो वो भी ऑटोमेटिक रिवाइव हो जाएंगे। अगर आप सब लोग यहाँ पर डाउन हो तो यहाँ पर वो ऑटोमेटिक यहाँ पर रिवाइव हो जाएंगे। केवल उनको क्या करना पड़ेगा, उनके सामने भी यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा रिवाइव का, तो वो लोग भी सेल्फ रिवाइव यहाँ पर हो सकते हैं अगर आपके पास ये कैरेक्टर है और आप उनके साथ यहाँ पर खेल रहे हो। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, ये जो टीममेट्स है ये सेल्फ रिवाइव यहाँ पर हो रहा है खुद से, केवल मैं आसपास इसके खड़ा हूँ, मतलब 3.5 मीटर के औरे पे खड़ा होना है आपको, बस इतना ही करना है और ये आपका जो टीममेट है वो खुद बटन दबा के सेल्फ रिवाइव यहाँ पर हो जाएगा। तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है सेल्फ रिवाइव होने का और एक ये बहुत ही बढ़िया कैरेक्टर है। अब बहुत जगहों पे ये कैरेक्टर गेम चेंजर साबित होने वाला है। तो यार आगे यहाँ पर जैसे गेम प्ले करेंगे और अपनी स्किल को इम्प्रूव करेंगे, फिर देखेंगे कि ये कैरेक्टर आखिर उससे ज़्यादा बेहतर अच्छी तरीके से कैसे काम करता है। तो यार हमें भाई कमेंट में यह ज़रूर बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए हो तो यार भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल मत भूलो, क्योंकि हम इसी तरीके की वीडियो हमेशा आपके लिए लाते रहते हैं। तो फिर भाई हम आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.